40 लाक की घूस लेते हुए रंगे हाथों पकड़े गए उनके घर उनके सहियोगियों के यहां से करीब 7 करोड़ 20 लाक रुपए बरामत किये जा चुके अभी इसके बारे में भारतिये जनता पार्टी के सामने सुई टपक सन्नाटा एक शब नहीं बोला जाएगा आप सब लोगों ने देखा होगा आज सुबह से आफी के चैनल चला रहे हैं और पूरे मीडिया और सोशल मीडिया पर है कि कैसे करनाटक में एक बड़ा स्कैम फिर से सामने आया है मुझे नहीं पता आप लोगों में से कितने लोगों ने इस्तमाल किया है लेकिन माईसोर का जो सैंडल सोप गोल गोल आता है बड़ा ही बढ़िया होता और बहुत सुगंदित होता है बचपन से मैंने तो बहुत अच्छे से देखा है और देखा है बहुत लोगों को इस्तमाल करते हुए आज भाजपा की ये कृपा रही है करनाटक में कि उस संदल के साबुन में भी भरष्टा चार की दुरगंद भर दी गई है और आपको सिलसलेवार तरीके से बता देते क्या हुआ है और ये कितना भयावा है करनाटक के लिए जहां पर दो दिन पहले मोधी जी थे हाथ पकड़ के चल रहे थे यदुरप्पा जी का वही यदुरप्पा जी जिनको करॉप्शन के चार्जिस पर घर बिठाया गया था आ आजपा के मले माडल विरुष विरुष पक्षपा के लड़के फ्रशांत माडल जो एक्चली करनाटक अड्मिनेस्ट्रेटिव सर्विसस के अधिकारी हैं वो 40 लाख की ब्राइब 40 लाख की घूस लेते हुए रंगे हाथों पकड़े गए और ये घूस ऐसी वैसी घूस न जो टेंडर के थूँ आ रहे थे उनसे 81 लाख की डिमांड करी गई थी ये शायद पहला इंस्टॉल्मेंट आया था 40 लाख का लेकिन बात 40 लाख पर नहीं टिकती है क्योंकि पिछले 24 घंटे में MLA सहाब के लड़के उनके घर उनके सयोगियों के यहां से करीब 7 करोड 20 ल हम सरकार कहा जाता है यह उनकी असलियत है और इस सरकार की असलियत बताना इसलिए जरूरी है क्योंकि हमने इनको 40 प्रतिशत कमिशन वाली सरकार कहा तो इनको बड़ी आपत्ती हुई लेकिन यह हमारे शब नहीं थे यह करनाटक की कॉंट्रैक्टर असोसियेशन जो रेकेगनाईस संस्था है करनाटक सरकार की उन्होंने लिखित में प्रधानमंत्री मोदी को यह लिख कर दिया है कि करनाटक के हर कॉंट्रैक्ट में 40 प्रतिशत कमिशन देना पड़ता है दो लोगों ने आत्महत्या तक करी है तंग आकर और आत्महत्या करने वालों में कॉंग्रस के कारेकरता नहीं थे आपको याद होगा संतोष पाटल जी का नाम बड़े कमिटेट भाजपा के कारेकरता थे उन्होंने कुछ काम किया उनसे भी 40 प्रतिशत कमिशन वसूल किया गया उन्होंने भी प्रधानमंत्री को चिट्टी लिखी और अंततों गत्वा उ और कमिशनों को गिनाने पर आजाओं और स्कैमों को गिनाने पर तो PSI का स्कैम हुआ है मुलासिस का स्कैम हुआ है लेबर डिपार्टमेंट का स्कैम हुआ है तमामों एसे स्कैम हुआ है जिससे करनाटक सरकार गिरी हुई है यह करनाटक ही है जहां पर सड़कों पे गड़ नहीं है गड़ों में सड़क धूंदनी पड़ रही है इन सारे स्कैमों के चलते लेकिन वापस अगर इनकी बात करी जाए जो प्रशांत माडल जी पकड़े गए हैं उनके पिता अभी भी फरार हैं विधायक है और विधायक ही नहीं है वो चेर परसन है करनाटक सोप और डिटर्जेंट लिमिटेड के और उसी और्गनाइजेशन ने उसी संस्था ने टेंडर इन्वाइट किये थे और उन्हीं टेंडरों के लिए 81 लाग की घूस मांगी गई थी 40 लाग आ गई थी बाकी दाम और आना था लेकिन 7 करोड 20 लाग कैश में पकड़ा गया ये करनाटक के लोकायुक्त ने पकड़ा है इसके बारे में भारतिये जनता पार्टी के सामने सुई टपक सननाटा एक शब्द नहीं बोला जाएगा जो करॉप्शन की बड़ी-बड़ी बाते करते हैं ना डानी कहा बोलते हैं ना भरष्टा चार अब बोलते हैं एक शब्द आपको बीजेपी के कारकरताओं से बीजेपी के नेताओं से बद्दिमाग प्रवक्ताओं से ग्रह मंत्री से प्रधान मंत्री से नहीं सुनाई देगा अब सुनने में आता है कि यड़ी जी जिनके खिलाफ तमाम वो भरष्टा चार के चार्ज यह लेकिन कमीशन पर कमीशन खाया जा रहा है अगर 40 प्रतिशत कमीशन 81 लाक रुपए था तो कितने का टेंडर था यह हम सब लोग कैलकुलेट कर सकते हैं और टेंडर का पैसा लेने वाले उस डेपार्टमेंट के हेड के सुपुत्र थे और एक बड़ी पते की बात है यह मुझे यहां आते वक्त पता चला कि जो प्रशान्त माडल नाम के व्यक्ति हैं जो MLA सहाब के सुपुत्र या कुपुत्र जो कह लीजिये हैं जो लेते हुए पकड़े गए हैं वो बैंगलोर वाटर सप्लाई और सीवज बोर्ड में भी ऑफिसर रह चुके हैं और सबसे मत कुकि वो MLA के लड़के हैं भरष्ट सरकार का एक हिस्सा है भरष्ट सरकार का एक अंग है वो 40 लाग की घूस लेते हुए रंगे हाथों गिरफतार होते हैं और उनके सहीयोगियों से उनके घर के हां से 6 करोड रुपे अलग से करीब 7 करोड 20 लाग रुपे मिलता है मैं पड़ेगा और जनता ने मन बना लिया है बदले के लिए जो बार बार दोड़े दोड़े लपके लपके कभी प्रधान मंतरी कभी ग्रह मंतरी कभी फलाने कभी उमकाने जा रहे हैं कितनी भी बार चले जाएए कितनी रैली कर लीजे कितने रोड शो कर लीजे जब जब जन आप नहीं ते होनी चाहिए कि कैसे एक डिपार्टमेंट का हेड जिसने की टेंडर इंवाइट किया था उसी का लड़का इतनी बड़ी घूस लेते वे पकड़ा जाता है